नमस्ते, मैं हूं drpriyabhavechittawar और आज इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि यदि किसी महिला की दोनों fallopian tube block हैं तो क्या उसे लेप्रोस्कोपी के लिए जाकर tubes खुलवानी चाहिए या फिर उसे directly TestTubeBaby का इलाज ले लेना चाहिए। ये समस्या आजकल बढ़ती जा रही है क्योंकि हर वो दंपत्ति जिसे संतान हीनता है उसका tube test किया जाता है। अधिकतर केसेस में ये HSG के द्वारा टेस्ट किया जाता है और HSG यानी hysterosalpingography में जब हमें पता चलता है कि दोनों tubes में रुकावट है, block है, तब फिर couples के पास दो option दिए जाते हैं। पहला option होता है कि दूरबीन की पद्धति से यानी laparoscopy और hysteroscopy के द्वारा ये जो block है इसको ओपन करने की कोशिश की जाए। दूसरा option रहता है कि ये कोशिश न करके हम directly TestTubeBaby के लिए जाएं। TestTubeBaby के लिए जाने का ये लॉजिक है कि जो प्रोसेस fallopiantube के अंदर होती है उसे हम शरीर के बाहर लैब में करें, जिससे एक तरह से tube bypass हो जाएगी, तो फिर हमें tubes को खोलने की या एक ऑपरेटिव प्रोसीजर करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आइए जानते हैं कि दोनों ही विकल्पों के प्रोज एंड कॉन्स क्या हैं। यदि दंपत्ति डिसाइड करते हैं कि उन्हें लेप्रोस्कोपी करनी है तो इसके फायदे तीन या चार हैं। पहला फायदा ये है कि लेप्रोस्कोपी के केसेस में लगभग हमें हंड्रेड परसेंट पता चल जाता है कि tube block है कि नहीं। जी हाँ, HSG में यदि block है तो केवल सिक्सटी परसेंट केसेस में ही एक्चुअली block होता है, चालीस परसेंट केसेस में ये फॉल्स पॉजिटिव रिपोर्ट देता है। तो कई बार ऐसा होता है कि दंपत्ति को लगता है कि हमारी tube block है, HSG में रिपोर्ट में आया है कि block है, पर एक्चुअली वो tube खुली होती है। तो जब हम लेप्रोस्कोपी करते हैं तो हम ये एक्चुअली हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाते हैं कि block है या नहीं है। दूसरा इंपॉर्टेंट फायदा ये है कि यदि block है तो कुछ blocks ऐसे होते हैं जिनका बहुत आसानी से कैन्युलेशन या साल्पिंगोस्टोमी पद्धति से ओपन किया जा सकता है। इनफैक्ट यदि शुरुआत में ही block है, जिसे कॉर्नुअल block कहते हैं, तो उसे खोल देने का जो प्रतिशत है वो लगभग फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट है। यानी बहुत सारे ऐसे दंपत्ति हैं जिनकी tubes जो है वो लेप्रोस्कोपी से ही ओपन की जा सकती हैं और वो प्राकृतिक तौर पे कंसीव कर सकते हैं। तीसरा बहुत बड़ा जो फायदा है मेरे हिसाब से लेप्रोस्कोपी का, वो ये है कि कौन से इन्फेक्शन से tube block हुई है इसका हम पता लगा सकते हैं। ये जरूरी इसलिए है कि दो मुख्य ऐसे कीटाणु हैं जिनके कारण fallopian tubes block होती हैं। पहला है क्लेमाइडिया और दूसरा है ट्यूबरक्यूलोसिस। यदि क्लेमाइडिया के कारण block है तो उसका ट्रीटमेंट जो है वो चौदह दिन का होता है और इसके बाद हम आगे फर्टिलिटी ट्रीटमेंट करा सकते हैं। परंतु यदि ट्यूबरक्यूलोसिस के कारण block हुआ है, जो कई पार्ट्स में बहुत ज्यादा कॉमन है, तो ऐसे केसेस में ivf के पहले हमेशा छह महीने का टीबी का इलाज देना आवश्यक होता है और उसके बाद ही ivf की सफलता अच्छी मिल सकती है।
अब यदि ऐसा है कि किसी महिला को फेलो फैलोपियन ट्यूब में ब्लॉक है, उसे टीबी है और बिना इसका डायग्नोसिस किए हमने ivf कर दिया, तो उनके ivf के रिजल्ट्स भी जो है वो कम हो सकते हैं। चौथा और काफ़ी बड़ा फायदा जो लेप्रोस्कोपी का है कि यदि फैलोपियन ट्यूब में हाइड्रोसाल्पिंक्स की समस्या है तो आगे जाके ivf में भी ये रुकावट पैदा कर सकता है, यानी ivf के सक्सेस रेट भी कम कर सकता है। तो इसीलिए मेरी प्रैक्टिस में मेरा जो रुझान है वो ज़्यादा इसी तरफ रहता है कि यदि HSG में आपका ब्लॉक निकला है तो हम पहले लेप्रोस्कोपी करके देख लें वाकई में ब्लॉक है कि नहीं। ब्लॉक यदि है तो हम उसे खोलने की कोशिश करें, जिसमें हमें लगभग 60% केसेस में सफलता मिल जाती है। तीसरी बात, किस कीटाणु के कारण ये ब्लॉक है उसका भी हम इलाज चलाएं। और चौथी बात, यदि हाइड्रोसाल्पिंक्स है, यदि ट्यूब के अंदर पानी भरा हुआ है, तो हम इसे पहले ट्रीट करें और उसके बाद ही ivf के लिए जाएं। यानी लेप्रोस्कोपी न केवल क्यूरेटिव है, परंतु यदि आगे जाके ivf की भी जरूरत पड़ेगी तो भी लेप्रोस्कोपी इसके रिजल्ट्स बढ़ा सकती है। directly जो लोग ivf के लिए जाना चाहते हैं उसके दो या तीन फायदे हम ये कह सकते हैं कि ivf में सक्सेस का प्रतिशत अब 40-50% है, एक ही महीने में 40-50% सक्सेस मिल जाता है। यदि हम नॉर्मली ट्राई करते हैं तो शायद तीन से छह महीने लग जाएं कंसीव होने में। दूसरा एक फ़ायदा ये है कि ivf में कोई ऑपरेटिव प्रोसीजर की ज़रूरत नहीं है। जैसे लेप्रोस्कोपी जो है ये एक ऑपरेटिव प्रोसीजर है, इसमें बेहोशी लगती है। तो यदि महिला का पहले लेप्रोस्कोपी हो चुका है, कोई सर्जरी हो चुका है, वो सर्जरी अवॉइड करना चाहती है, तब directly ivf उनके लिए अच्छा ऑप्शन है। परंतु यदि हम प्रोज एंड कॉन्स देखें तो अभी भी जो पलड़ा है वो लेप्रोस्कोपी के फेवर में ही भारी है। तो मेरा आप सभी दर्शकों से यही निवेदन है कि यदि एक्सरे में ट्यूबल ब्लॉक निकलता है तो directly ivf के लिए मत सोचिए, पहले लेप्रोस्कोपी कराइए। लेप्रोस्कोपी ऐसे सेंटर में कराइए जहां पर इसका ट्रीटमेंट भी साथ में हो सके, यानी फैलोपियन ट्यूब ओपन करने की भी विशेषज्ञता डॉक्टर के पास हो, उसके लिए जो भी टेक्नोलॉजी औजार लगते हैं वो सब उनके पास अवेलेबल हो। साथ ही वो ट्यूबरक्लोसिस के लिए प्रॉपरली इवैल्यूएट करें लेप्रोस्कोपी के दौरान, क्योंकि हकीकत यह है कि बच्चेदानी की टीबी में जो बाकी टेस्ट होते हैं वो 90% केसेस में नेगेटिव होते हैं। इसका जो फाइनल डायग्नोसिस है वो लेप्रोस्कोपी से ही होता है। तो इसीलिए यदि आपके एरिया में ट्यूबरक्लोसिस कॉमन है तो कभी भी लेप्रोस्कोपी को मिस करके directly ivf के ऊपर नहीं जाइए। आशा करती हूँ कि ये जानकारी आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगी। इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के बीच शेयर करिए, क्योंकि फैलोपियन ट्यूब्स में ब्लॉक समाज में आजकल बहुत कॉमन होता जा रहा है। और इस विषय में यदि आपकी कोई भी क्वेरीज हैं, जिज्ञासा है, तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में या हमें ईमेल करिए, हम इसकी जो है समाधान करने की पूरी कोशिश करेंगे। धन्यवाद।